सुंदरवन के जंगल में रानो चिड़िया अपने बेटा और बेटी के साथ रहती थी। एक दिन रानो चिड़िया जंगल से पानी लाने के लिए जा रही थी तो वो अपने बच्चों से कहती है, कुक्कू और गुड़िया बेटी, आप दोनों घर में ही रहना, मैं अभी आप दोनों के लिए नदी से पानी लेकर आती हूँ। तभी कुक्कू बोला, मम्मा मम्मा, मैं भी आपके साथ चलूँगा, मैं तो उड़ सकता हूँ। मम्मा, मैं भी आपके साथ चलूँगी, मुझे भी उड़ना आ गया है। नहीं गुड़िया बेटी, अभी आपको अच्छे से उड़ना नहीं आता है, आप अपने भाई के साथ घर में ही रहें। कुक्कू बेटा, आप अपनी बहन का ध्यान रखना, तब तक मैं नदी से पानी लेकर आती हूँ। इतना कहकर रानो चिड़िया नदी से पानी लेने जाती है। मम्मा चिड़िया के बाहर जाते ही दोनों भाई बहन में लड़ाई शुरू हो जाती है। गुड़िया, मैं तुमसे अच्छा उड़ सकता हूँ। इतना कहकर कुक्कू घर में ही इधर उधर उड़ने लगता है। <laughs> ऐसे उड़ रहे हो जैसे कौवा उड़ रहा हो, मैं तुमसे अच्छा उड़ सकती हूँ। इतना कहकर गुड़िया भी उड़ने की कोशिश करती है, लेकिन कुक्कू आकर अपने बहन को पीछे से धक्का दे देता है, जिससे गुड़िया गिर जाती है, जिससे गुड़िया के पैरों पर चोट लग जाती है। गुड़िया गिर गई, गुड़िया गिर गई, कैसा लग रहा है गुड़िया? तुमने मुझे धक्का दिया है, आने दो मम्मा को, मैं उन्हें सब कुछ बताऊंगी। तुम बहुत बुरे हो, तुम बहुत बुरे हो, तुम जलते हो मुझसे। जब मैं भी अच्छे से उड़ना सीख जाऊंगी तो मैं जंगल से मीठे मीठे फल लाया करूंगी और तुम्हारे सामने बैठकर ही खाऊंगी और तुम्हें छूने भी नहीं दूंगी। हम्म, मत देना, बोल तो ऐसे रही हो जैसे कि मुझे उड़ना ही नहीं आता। मम्मा चिड़िया अपने मटके में नदी से पानी भर लेती है। हरियाली तोती भी नदी पर पानी लेने आई थी। फिर वह दोनों बैठकर थोड़ी देर के लिए बातें करने लगते हैं। चिड़िया बहन, मेरे बच्चे तो बहुत शरारती हैं, वो हर वक्त आपस में लड़ाई ही करते रहते हैं। मैंने तो उनके पापा से बोल दिया है कि अब उन्हें सख्त बनने की जरूरत है। हरियाली बहन, सभी बच्चे एक जैसे ही होते हैं। मेरे बच्चे भी बहुत शरारती हैं और हर वक्त आपस में लड़ाई ही करते रहते हैं, मगर हमें उनके साथ सख्त बनने की बजाय हमें उन्हें प्यार से समझाना चाहिए। अच्छा अच्छा चिड़िया बहन, अब मुझे चलना चाहिए, क्या पता वो दोनों फिर घर में लड़ाई कर रहे होंगे। जिसके बाद वह दोनों अपने अपने घरों को चली जाती हैं। मम्मा चिड़िया के घर आते ही गुड़िया उनसे कहती है, मम्मा मम्मा देखें, जब मैं उड़ने की कोशिश कर रही थी तो भाई ने मुझे धक्का दे दिया है, मेरे पैरों में चोट आ गई है। नहीं नहीं मम्मा, ये उड़ने की कोशिश कर रही थी तो ये खुद ही गिर गई, इसमें मेरा क्या दोष? कुक्कू बेटा, आप तो बड़े हैं, मैंने आपसे गुड़िया का ध्यान रखने के लिए कहा था ना। ध्यान? ये मेरा ध्यान क्या रखेगा, ये खुद का तो ध्यान रख नहीं सकता है, बंदर कहीं का। तुमने मुझे बंदर कहा, मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। अच्छा अच्छा बच्चों, अब बस भी करो, कहीं ऐसा ना हो कि मुझे गुस्सा आ जाए। फिर दोनों बच्चे चुप हो जाते हैं। दूसरे दिन मम्मा चिड़िया अपने बच्चों से कहती है, बच्चों आज मैं दाना लेने के लिए दूसरे जंगल जा रही हूँ और मेरे जाते ही आप दोनों लड़ाई मत करना, नहीं तो आज जो लड़ाई करेगा मैं उसे काले जंगल छोड़ाऊंगी। मम्मा, तो फिर तो आज कुक्कू काले जंगल ही जाएगा। यह हर वक्त मेरे बारे में उल्टा पुल्टा ही बोलती रहती है, चुड़ैल कहीं की। अपने बच्चों को समझाकर मम्मा चिड़िया दाना लाने के लिए चली जाती है। मम्मा चिड़िया के जाने के थोड़ी ही देर बाद फिर से गुड़िया और कुक्कू लड़ाई शुरू कर देते हैं। ये खिलौना तो मेरा है, मैं ही इसे खेलूंगा। नहीं, ये खिलौना तो मेरा है, मम्मा ये मेरे लिए लाई थी। नहीं, ये मेरा है। नहीं, तुम झूठ बोल रहे हो, ये खिलौना मेरा है। तभी कुक्कू वह खिलौना छीनकर खिड़की से बाहर फेंक देता है। तुमने मेरा खिलौना बाहर फेंक दिया, तुम बहुत बुरे हो। इतना कहकर गुड़िया वह खिलौना लेने के लिए खिड़की से बाहर चली जाती है। कुक्कू यह देखकर परेशान हो जाता है क्योंकि मम्मा ने उन दोनों को घर में ही रहने के लिए कहा था। गुड़िया जब उस खिलौने के पास जाती है तो वह देखती है कि कालू कौवे का बेटा जग्गू उस खिलौने को लिए हुए था। वह गुड़िया को देखकर वहां से उस खिलौने को लेकर भाग जाता है। रुको रुको, ये खिलौना तो मेरा है, ये खिलौना तो मेरा है। गुड़िया जग्गू को आवाज दे रही थी, लेकिन जग्गू नहीं रुकता, वह तो तेजी से वहां से भाग रहा था। गुड़िया भी जग्गू का पीछा करने लगती है, लेकिन उसे तो ठीक से उड़ना आता ही नहीं था, इसीलिए वह कभी उड़ती तो कभी गिर जाती। ऐसे ही उड़ते उड़ते गुड़िया बहुत ऊंचाई पर उड़ जाती है और तेज हवा के कारण वह अपने पंखों पर कंट्रोल खो देती है, जिससे वह ठीक से उड़ नहीं पाती है और तेज हवा का झोंका उसे उड़ाते उड़ाते बहुत दूर लेकर आ जाता है और गुड़िया बेरी के कांटेदार पेड़ के ऊपर गिर जाती है, जिससे गुड़िया का शरीर काफी घायल हो जाता है।
मम्मा मम्मा, आप मुझे बचाएं, मुझे बहुत दर्द हो रहा है, मेरे पंखों में कांटे लग गए हैं। गुड़िया ऐसे ही रोती रहती है क्योंकि वहाँ पर कोई नहीं था जो उसकी आवाज़ सुनकर उसे बचाता। शाम होने से पहले ही दाना लेकर मम्मा चिड़िया अपने घर आती है और गुड़िया को घर पर ना देखकर वह कुक्कू से पूछती है, कुक्कू बेटा, गुड़िया कहाँ है? वह घर में दिखाई नहीं दे रही। मम्मा, वह खिलौना लेने के लिए बाहर गई थी, मैंने उसे बहुत रोका लेकिन वह नहीं मानी और वह अभी तक नहीं आई है। यह सुनकर रानो चिड़िया रोने लगती है। मैं जानती हूँ तुमने ही उसका खिलौना बाहर फेंक दिया होगा, वो तो अभी बहुत छोटी है, न जाने मेरी बच्ची कहाँ होगी। अगर उसे कुछ हो गया तो तुम तो अकेले ही रहोगे। यह सुनकर कुक्कू भी रोने लगता है। मम्मा मम्मा, चलो हम दोनों उसे ढूंढने चलते हैं। नहीं, आप घर में ही रहो, मैं गुड़िया को ढूंढ कर आती हूँ। मम्मा चिड़िया घबराते हुए गुड़िया को ढूंढने के लिए निकल जाती है। उड़ते उड़ते वह हरियाली तोती के घर जाती है। हरियाली बहन, क्या मेरी बेटी गुड़िया आपके घर आई है? नहीं नहीं बहन, मेरे बच्चे तो घर में ही हैं, गुड़िया यहाँ नहीं आई है। न जाने मेरी बच्ची कहाँ होगी, उसे तो अभी ठीक से उड़ना भी नहीं आता है। चिड़िया, पहाड़ों पर बड़ी चील भी रहती है, कहीं वो तो तुम्हारी गुड़िया को उठाकर नहीं ले गई? हाँ बहन, तुम ठीक कह रही हो, मुझे भी ऐसा ही लगता है। मम्मा चिड़िया भागी भागी पहाड़ों के पास जाती है और वह छिप कर देखती है। चील और उसका बच्चा दाना खा रहे थे। यह देखकर चिड़िया को तसल्ली हो जाती है। शुक्र है ये चील मेरे बच्ची को नहीं लाया, हो सकता है कि वह नदी पर खेलने के लिए गई हो, मुझे नदी पर चलना होगा। फिर मम्मा चिड़िया भागी भागी नदी पर जाती है। जग्गू अपनी मम्मा के साथ नदी किनारे ही बैठा हुआ था और उसके पास वही खिलौना था। जग्गू बेटा, ये खिलौना आपने कहाँ से लिया है? अरे लाया कहाँ से है, ये खिलौना तो मैंने मेरे बेटे को मेले से खरीद कर दिया था। हाँ हाँ चिड़िया आंटी, ये खिलौना मेरी मम्मा ने मुझे दिया था। सच सच बताओ जग्गू बेटा, क्योंकि गुड़िया मिल नहीं रही है। मैं उसका खिलौना लेकर सागर की तरफ भागा था, और फिर गुड़िया वहीं पर गिर गई। इसके आगे मुझे कुछ भी पता नहीं है। मम्मा चिड़िया उड़कर वहाँ से सागर की तरफ जाती है। वह उड़ते उड़ते अपनी बेटी को आवाज लगा रही थी, गुड़िया बेटी, गुड़िया बेटी, आप कहाँ हो? तभी गुड़िया अपनी मम्मा की आवाज़ सुन लेती है। मम्मा मम्मा, मैं यहाँ हूँ, मैं बेरी के पेड़ में फंस गई हूँ। अपनी बेटी की आवाज़ सुनकर चिड़िया भागी भागी वहाँ पर आती है। अपनी बेटी गुड़िया को वह कांटों से बाहर निकाल लेती है। गुड़िया बेटी, हमें घर जल्दी चलना होगा क्योंकि आपका भाई घर पर अकेला है। मम्मा चिड़िया गुड़िया को अपने पीठ पर बिठा लेती है और उसे लेकर अपने घर आती है। जब वह दोनों घर आते हैं तो कुक्कू गुड़िया को खून से लथपथ देखकर जोर-जोर से रोने लगता है। गुड़िया मेरी बहन, मुझे माफ कर दो, ये सब मेरी वजह से हुआ है। नहीं भाई, आप मुझसे माफी क्यों मांग रही हो? गलती तो मेरी भी है कि मैंने आपसे जिद किया। बच्चों, तुम दोनों को अपनी गलती का पछतावा हुआ, यही बहुत बड़ी बात है। तुम दोनों वादा करो कि आज के बाद कभी लड़ाई नहीं करोगे। हाँ मम्मा, हम वादा करते हैं कि हम आज के बाद कभी लड़ाई नहीं करेंगे, हम हमेशा प्यार से ही रहेंगे। इसके बाद वह दोनों भाई बहन कभी लड़ाई नहीं करते और प्यार से एक साथ रहने लगते हैं। प्यारे दोस्तों, हमारी इस कहानी को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। आपका धन्यवाद। दूर किसी जंगल में टोनी चिड़िया अपने दो बच्चों के साथ रहा करती थी। उसी जंगल में एक दुष्ट कौवा भी रहा करता था। एक दिन टोनी चिड़िया अपने दोनों बच्चों के साथ जंगल के रास्ते होकर बाजार जा रही थी। जाते जाते रास्ते में उन्हें एक नन्हा सा पेड़ दिखाई दिया। पेड़ को देखकर चिड़िया का बेटा कुक्कू बोला, मम्मा मम्मा, ये देखें कितना नन्हा सा पेड़ है, हम इसे उखाड़कर अपने साथ लेकर चलते हैं और अपने खेत में लगा देंगे। कुक्कू बेटा, हमें तो ये पता ही नहीं है कि ये पेड़ फलदार है या नहीं। अगर ये पेड़ फलदार नहीं हुआ तो हमारी सारी मेहनत बेकार चली जाएगी। लेकिन मम्मा, ये पेड़ अगर बड़े पेड़ के छांव में रहेगा तो वैसे भी ये नष्ट हो जाएगा। वैसे भी मम्मा, हमने अपने खेत में इस बार कोई भी फसल नहीं लगाई है, तो हम इस पेड़ को उसी खेत में लगा देंगे। बच्चे की बात सुनकर टोनी चिड़िया मान गई। ठीक है मेरे बेटे, अगर आपका इतना ही मन है तो हम इस पेड़ को अपने साथ ले चलते हैं और इसे अपने खेत में लगा देंगे। इसके बाद टोनी चिड़िया उस पेड़ को उखाड़ लेती है और उसे लेकर अपने खेत की तरफ रवाना हो जाती है। टोनी चिड़िया उस पेड़ को लेकर अपने खेत में पहुंचती है। उस नन्हे से पेड़ को वह अपने खेत में बहुत ही अच्छे से लगा देती है। चलो बच्चों, अब हम घर चलते हैं। हमने इस पेड़ को बहुत ही अच्छे से लगा दिया है। हम कल सुबह आकर इस पर पानी डालेंगे। इसके बाद टोनी चिड़िया अपने बच्चों को लेकर अपने घर चली जाती है। रात को जब टोनी चिड़िया अपने बच्चों के साथ सोई हुई थी, उसी रात को वह नन्हा सा पेड़ एक बहुत बड़ा पेड़ बन जाता है। अगली सुबह जैसे ही टोनी चिड़िया अपने बच्चों के साथ आती है तो वह देखकर हैरान हो जाती है, क्योंकि वो नन्हा सा पेड़ एक बहुत बड़ा पेड़ बन चुका था। बच्चों, ये कैसे हो सकता है? आखिर एक दिन में ही एक नन्हा सा पेड़ इतना बड़ा पेड़ कैसे बन गया? हाँ मम्मा, हमने पहले भी तो बहुत पेड़ उगाए हैं, लेकिन पहले ऐसा कभी नहीं हुआ कि एक दिन में ही इतना बड़ा पेड़ हो जाए। हाँ कुक्कू बेटा, मैं भी तो यही सोच रही हूँ कि आखिर ये पेड़ एक दिन में इतना बड़ा कैसे हो गया। कहीं ये पेड़ जादुई पेड़ तो नहीं? नहीं मम्मा, ये पेड़ जादुई कैसे हो सकता है? हमें इस पेड़ के बारे में कोई ज़्यादा जानकारी नहीं है, इसीलिए हो सकता है कि ये पेड़ ऐसे ही बड़ा होता हो। वो जो भी हो, लेकिन मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है। क्या मम्मा, आप भी खामखा ही चिंता कर रही हैं? ये तो अच्छा ही हुआ ना कि ये पेड़ बहुत जल्दी बड़ा हो गया। अब चले, हम अपने घर चलते हैं। पेड़ को लेकर सबके मन में यही चिंता थी कि आखिर ये पेड़ इतनी जल्दी बड़ा कैसे हो गया। यही बातें सोचते सोचते वह तीनों अपने घर चले जाते हैं। घर जाकर वह तीनों खाना खाकर सो जाते हैं। उसी रात को उस पेड़ में बहुत सारे फल लग जाते हैं। अगली सुबह फिर से टोनी चिड़िया अपने बच्चों के साथ उसी पेड़ के पास आती है। वह पहले से भी ज्यादा चौंक जाती है, क्योंकि इस बार पूरे पेड़ में जामुन का फल लग चुका था। बच्चों, ये सच में मेरे समझ से बाहर की बात है। ये पेड़ एक दिन में बड़ा हुआ तो हुआ, लेकिन इसमें एक ही दिन में फल कैसे लग गए? मम्मा मम्मा, इसका मतलब ये जामुन का पेड़ है। अब तो हम मजे से जामुन खाएंगे। मम्मा, आप बेकार में ही चिंता कर रही हैं। ये पेड़ तो हमारा ही है ना, हम इसे हर रोज जामुन तोड़कर खाएंगे। फिर से वह तीनों पेड़ के बारे में बात करने के बाद अपने घर चले जाते हैं। थोड़ी ही देर बाद उसी रास्ते से कालू कौवा गुजर रहा था। तभी उसकी नजर जामुन के पेड़ पर गई। वह जामुन को देखकर नीचे उतर गया। पेड़ पर इतने सारे जामुन को देखकर कौवे के मुंह में पानी आ गया।
अरे ये कैसे हो गया? मैंने दो दिन पहले ही तो देखा था कि टोनी के खेत में कोई भी फसल नहीं थी, लेकिन अचानक उसके खेत में इतना बड़ा पेड़ कहाँ से आ गया? छोड़ो, जाने दो, मुझे इन सब बातों से कोई फायदा नहीं है। फायदा तो मेरा तब होगा जब मैं इस पेड़ के सारे जामुन तोड़कर बाजार में बेच आऊंगा।
यह सोचकर कालू कौवा बहुत खुश हो जाता है और वह अपने घर की तरफ रवाना हो जाता है। थोड़ी देर बाद कालू कौवा अपने घर से एक लाठी और एक बोरी लेकर आता है।
यही सही समय है जामुन तोड़ने का, क्योंकि अभी तो आसपास कोई भी नजर नहीं आ रहा। ऐसा करता हूँ कि मैं जल्दी से सारे जामुन तोड़ लेता हूँ और इन्हें बाजार में बेचकर मेरे पास बहुत पैसे हो जाएंगे।
यह सोचकर जैसे ही कालू कौवा वह जामुन तोड़ने जाता है, तभी वह पेड़ बोलने लगता है।
अरे ओ दुष्ट कौवे, मेरी बातों को कान खोलकर सुन ले। अगर तुमने जामुन तोड़ने की कोशिश की तो तुम्हारी मौत पक्की है। अरे अरे ये कौन बोल रहा है? इधर तो आसपास कोई भी नजर नहीं आ रहा, फिर ये आवाज कहाँ से आ रही है? अरे दुष्ट कौवे, इधर देख, इधर, मैं पेड़ बोल रहा हूँ। क्या क्या तुम पेड़ होकर बोल सकते हो? ये क्या हो रहा है मेरे साथ? कोई बचाओ, कोई बचाओ मुझे। दुष्ट कौवे, मैंने तेरी सारी बातें सुन ली हैं। तूने पेड़ के मालिक से पूछे बिना ही उसके जामुन तोड़ने की कोशिश की, इसकी सजा तो तुझे मिलकर रहेगी।
फिर वह पेड़ अपनी जादुई शक्तियों से कालू कौवे को वहीं पर बंदी बना देता है। अगले दिन टोनी चिड़िया अपने बच्चों के साथ अपने खेत में आती है। तब वह देखती है कि कालू कौवा तो पिंजरे में बंद है। कालू भैया, आप यहाँ पर क्या कर रहे हैं और आपको पिंजरे में किसने बंद कर दिया?
अरे क्या बताऊं टोनी बहन, ये पेड़ एक जादुई पेड़ है और इसी ने मुझे पिंजरे में बंद कर दिया है। ये पेड़ कोई साधारण पेड़ नहीं है, ये तो एक मायावी पेड़ है और यह बोल भी सकता है।
कालू भैया, आप ये क्या बोल रहे हैं? भला एक पेड़ कैसे बोल सकता है और उसने आपको पिंजरे में कैसे कैद कर दिया?
तुम मेरा यकीन करो टोनी, मैं सच कह रहा हूँ। इसी पेड़ ने मुझसे बात की थी और उसी ने मुझे पिंजरे में बंद किया है।
ठीक है, तो मैं इस पेड़ से बात करके देखती हूँ। पेड़ भैया, ओ पेड़ भैया, क्या आप बात कर सकते हो? टूनी चिड़िया के आवाज लगाने पर उस पेड़ से कोई भी आवाज नहीं आई। वह पेड़ कुछ भी नहीं बोला। देखा कालू भैया, यह पेड़ तो कुछ भी नहीं बोला। हो सकता है आपको धोखा हुआ हो, आपकी ही कोई गलती होगी जिसके कारण किसी ने आपको पिंजरे में बंद कर दिया है।
और आप इल्जाम मेरे पेड़ के ऊपर लगा रहे हैं।
नहीं नहीं चिड़िया, तुम मेरा यकीन करो, यह पेड़ बोल सकता है।
तभी वह पेड़ बोलता है,
हाँ हाँ चिड़िया, कालू कौवा सही कह रहा है, मैं बोल सकता हूँ और मैंने ही इसे पिंजरे में कैद किया है, क्योंकि इसने तुमसे पूछे बिना ही तुम्हारी जामुन चोरी करने की कोशिश की है।
इसका मतलब कालू भैया सही कह रहे थे कि आप बोल सकते हो, लेकिन मेरे समझ में तो कुछ भी नहीं आ रहा है कि आप कैसे बोल सकते हो और आप कौन हो।
चिड़िया, तुम्हें डरने की कोई जरूरत नहीं है। तुम मेरे बारे में सब कुछ जानना चाहती हो तो सुनो। एक दिन मैं और मेरा दोस्त मिट्ठू एक पेड़ के ऊपर बैठे हुए थे। तभी मैंने देखा कि एक तांत्रिक उल्लू पूजा कर रहा है। अरे देखो देखो मिट्ठू, यह तांत्रिक तो कैसे पूजा कर रहा है, जैसे इससे बड़ा कोई पुजारी हो ही ना।
हाँ हाँ, तुम सही कह रहे हो, यह बहुत बड़ा तांत्रिक है और मैंने सुना है कि इसके पास बहुत सारी जादुई शक्तियां हैं।
क्या? मैं नहीं मानता, मुझसे बड़ा शक्तिशाली तो कोई इस जंगल में हो ही नहीं सकता। तुम रुको, मैं इसे अभी सबक सिखा कर आता हूँ।
फिर वह कौवा उड़कर उस उल्लू तांत्रिक के पास जाता है। उल्लू तांत्रिक अपने ध्यान में था और कौवा उसे जोर जोर से आवाज लगाकर परेशान कर रहा था।
अरे ओ तांत्रिक, अरे ओ तांत्रिक, मैंने सुना है कि तुम बहुत ही शक्तिशाली हो। तुम्हें पता नहीं है कि इस जंगल में मुझसे बड़ा शक्तिशाली और कोई नहीं है।
इतने में ही उस उल्लू तांत्रिक का ध्यान खुल जाता है और वह गुस्से में कौवे से बोलता है,
दुष्ट कौवे, तेरी इतनी हिम्मत कि तूने मेरा ध्यान भंग किया है। मैं तुझे अभी श्राप देता हूँ, तू एक नन्हा सा जामुन का पेड़ बन जाए और दूसरे जंगल में चला जाए।
उल्लू के इतना कहते ही सचमुच वह कौवा एक छोटा सा पेड़ बन गया।
चिड़िया, तो यही थी मेरी कहानी। मैं उस श्राप की वजह से एक नन्हा सा पेड़ बन गया था, जिसे तुमने लाकर अपने खेत में लगा दिया है।
पेड़ की बातें सुनकर कालू कौवा, चिड़िया और उसके दोनों बच्चे बहुत ही हैरान हो जाते हैं। पेड़ भैया, हमें आपकी बात सुनकर बहुत ही दुख हुआ। हम आपकी किस प्रकार से मदद कर सकते हैं, आप हमें बताइए। टूनी चिड़िया के इतना कहने के बाद उस पेड़ ने बताया कि अगर कोई सच्चा पक्षी उसकी मदद करना चाहे तो वह कर सकता है।
चिड़िया, मुझे उस पक्षी ने श्राप देने के बाद कहा था कि अगर कोई सच्चा पक्षी नदी में जाकर दो बार डुबकी लगाएगा तो उसे एक जादुई अंगूठी मिलेगी। उसे लाकर तुम मेरे जड़ पे रख देना, जिससे मैं ठीक हो जाऊंगा। चिड़िया चिड़िया, मैं भी पेड़ की मदद करना चाहता हूँ। तुम पेड़ से कहो ना कि वह मुझे माफ कर दे। आइंदा से मैं कोई भी गलत काम नहीं करूँगा।
पेड़ भैया, आप कालू भैया को माफ कर दीजिए और इन्हें आजाद कर दीजिए ताकि ये भी आपकी मदद कर सके। फिर पेड़ ने कालू कौवे को आजाद कर दिया, जिसके बाद कालू और टोनी दोनों उड़ते हुए नदी पर गए। टोनी चिड़िया ने नदी में दो बार डुबकी लगाई, जिससे उसे एक जादुई अंगूठी मिली, जिसे लाकर टोनी चिड़िया ने पेड़ के जड़ में रख दिया, जिससे पेड़ ठीक हो गया।
चिड़िया, आपकी वजह से मैं ठीक हो पाया हूँ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
प्यारे दोस्तों, हमारी इस कहानी को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें। आपका धन्यवाद। रानो चिड़िया की अभी नई नई शादी हुई थी और वह अपने पति के साथ रहा करती थी। रानो चिड़िया ने अपना पहला ही अंडा दिया था, तभी उसके पति ने उससे कहा,
देखो रानो, कान खोलकर सुन लो, इस अंडे में से बेटी नहीं निकलनी चाहिए, क्योंकि तुम तो जानती हो ना, मुझे बेटियां बिल्कुल भी पसंद नहीं है। अगर इस अंडे में से बेटी निकली तो मैं उसे जान से मार दूंगा।
आप ऐसा क्यों कह रहे हैं? आखिर बेटियां भी तो हमारी ही बच्ची है ना।
मैं वो सब कुछ नहीं जानता, बस मुझे जो कहना था मैंने कह दिया।
तभी वह अंडा फूट जाता है और उसमें से एक सुंदर सी बेटी निकलती है, जिसे देखकर रानो चिड़िया का पति बहुत ही गुस्सा हो जाता है।
मैंने तुमसे पहले ही कहा था ना कि मुझे बेटियां नहीं चाहिए। अब तुम देखती जाओ, मैं इसे जान से मार दूंगा।
नहीं नहीं, आप मेरी बेटी को कुछ ना करो, आप चाहे तो मुझे जान से मार दो। रानो चिड़िया के लाख मना करने के बाद भी उसका पति उसकी कोई भी बात नहीं मानता है और वह अपनी बेटी को जान से मारकर जंगल में फेंक देता है। रानो चिड़िया कुछ ना कर सकी, वो तो बस रोती रही। हे भगवान, ये दिन देखने से पहले ही मैं मर क्यों नहीं गई। ऐसे ही समय बीतता गया और रानो चिड़िया ने फिर से तीन अंडे दिए। रानो चिड़िया को अपने अंडों को लेकर बहुत ही चिंता होने लगी कि अगर इस बार उसे बेटी हुई तो उसका पति पहली बेटी की तरह ही इन तीनों को भी मार देगा। ऐसे ही धीरे-धीरे समय गुजरता गया और एक दिन वह तीनों अंडे फूट गए, जिसमें से रानो चिड़िया को फिर से तीन बेटियां हुई। यह देखकर रानो चिड़िया बहुत ज्यादा घबरा गई। हे भगवान, ये क्या हो गया? मैंने तो इस बार भी तीन-तीन बेटियों को जन्म दे दिया। अगर टुन्नू जी को पता चल गया तो वह पहली बेटी की तरह ही इन तीनों को भी जान से मार देंगे। लेकिन मैं अपनी फूल जैसी बच्चियों को मरता हुआ नहीं देख सकती। मुझे कुछ तो करना होगा।
बहुत सोचने के बाद रानो चिड़िया अपनी तीनों बेटियों को लेकर उड़ जाती है और जंगल में एक सुरक्षित स्थान देखकर उन तीनों को वहाँ छिपा देती है। और जैसे ही रानो चिड़िया जाने वाली होती है, तभी उसकी सबसे छोटी बेटी उससे कहती है, मम्मा मम्मा, आप हमें छोड़कर कहाँ जा रही हो? हम तीनों अभी बहुत छोटे हैं, अगर आप चली गई तो हमारा ध्यान कौन रखेगा? मेरी बच्चियों, तुम मुझे माफ कर दो। अगर मैं तुम तीनों को अपने साथ रखती तो तुम्हारे पिताजी तुम तीनों को जान से मार देते। तुम तीनों यहाँ पर बिल्कुल सुरक्षित हो। बस इस बात का ध्यान रखना कि तुम घर से बाहर मत जाना, नहीं तो शिकारी पक्षी तुम्हें मारकर खा जाएंगे। ठीक है मम्मा, लेकिन आप हमसे मिलने जल्दी ही आना। मैं तुम तीनों से हर दिन मिलने आया करूँगी और तुम तीनों के लिए खाना भी लाऊंगी। ऐसे अपनी बेटियों को दिलासा देकर रानो चिड़िया अपने घर चली आई। जब भी रानो चिड़िया का पति सो जाता या घर से कहीं बाहर होता, तब वह अपनी बेटियों से मिलने चली जाती। ऐसे ही कुछ दिन गुजर गए। एक दिन रानो चिड़िया का पति सो रहा था, तभी रानो चिड़िया चुपके से अपनी बेटियों से मिलने चली गई। तभी उसके पति की आंख खुल जाती है और वह सोचता है,
आजकल तो रानो मुझ पर ध्यान ही नहीं दे रही है, न जाने ये हर दिन कहाँ कहाँ जाती है। मुझे आज इसका पीछा करना चाहिए। आखिर मैं भी तो देखूं कि ये किस काम से बाहर जाती है।
घूमते घूमते टुन्नू चिड़ा उसी जगह पर पहुंच जाता है जहां पर रानो चिड़िया अपनी तीनों बेटियों को खाना खिला रही थी। टुन्नू को देखकर वह चारों बहुत ही डर जाती हैं।
रानो, तुमने मेरे साथ इतना बड़ा धोखा किया है। मेरी तो तीन तीन बेटियां हैं और तुमने मुझे कानों कान खबर भी नहीं लगने दी। अब तुम देखती जाओ मैं इन तीनों के साथ क्या करता हूँ। मैं इन तीनों को बेचकर पैसा कमाऊंगा, पैसा।
नहीं नहीं, आप ऐसा मत करिए, वह शिकारी पक्षी मेरी बच्चियों को खा जाएगा।
अच्छा, तो तुम्हारी जबान अब इतनी बढ़ गई है कि तुम मुझसे जबान लड़ा रही हो। रुको, मैं तुम्हें अभी सबक सिखाता हूँ।
इसके बाद रानो चिड़िया का पति उसे बहुत ही बुरी तरह से पीटने लगता है। पापा पापा, आप मम्मा को क्यों मार रहे हो? आप उन्हें छोड़ दो। टुन्नू चिड़ा रानो चिड़िया को बहुत ही बुरी तरह से पीटता है, जिससे रानो चिड़िया पूरी तरह से घायल हो जाती है और वह वहीं पर बेहोश हो जाती है। फिर टुन्नू चिड़ा अपनी तीनों बेटियों को लेकर शिकारी पक्षी के पास जाता है।
अरे वाह वाह, कितने मुलायम मुलायम चिड़िया के बच्चे, इन्हें खाने में तो बड़ा ही मजा आएगा, लेकिन मैं इन्हें बड़े सौदागर के पास बेच दूंगा।
जिससे मेरे पास बहुत ही अच्छे पैसे आ जाएंगे। हाँ हाँ शिकारी जी, ये तीनों मेरी बेटियां हैं और मैं इन तीनों को आपके पास बेचने आया हूँ, लेकिन मुझे इन तीनों के बहुत ही अच्छे पैसे चाहिए। ठीक है, तुम पैसों की चिंता मत करो, ये लो पैसे, अब तुम जाओ यहाँ से।
टुन्नू चिड़ा वहाँ से पैसे लेकर चला जाता है और उसकी तीनों बेटियाँ वहीं पर रोती रहती हैं। टुन्नू चिड़ा पैसे लेकर जा ही रहा था, तभी रास्ते में उसे एक बहुत ही बड़ी चील मिल जाती है। इतने सारे पैसे, इतने सारे पैसे लेकर कहाँ जा रहे हो और तुम इतने सारे पैसों का क्या करोगे? चलो जल्दी से ये सारे पैसे मुझे दे दो।
नहीं नहीं, मैं तुम्हें ये पैसे नहीं दूंगा।
फिर वह चील टुन्नू चिड़े पर हमला कर देती है, जिससे टुन्नू चिड़ा घायल हो जाता है और वह उसके पैसे लेकर वहाँ से चली जाती है। वहीं दूसरी तरफ रानो चिड़िया को जैसे ही होश आता है, वह अपनी बेटियों के बारे में सोच सोच कर बहुत ही घबरा जाती है। मेरी बेटियाँ, मेरी बेटियाँ ना जाने कहाँ होंगी। टुन्नू जी ने उनके साथ क्या किया, मुझे जाकर देखना होगा। ऐसा सोचकर रानो चिड़िया अपनी बेटियों के खोज में निकल जाती है। रानो चिड़िया उड़ते उड़ते जा रही थी, तभी उसकी नजर टुन्नू चिड़े पर पड़ती है, जो घायल होकर जमीन पर गिरा हुआ था। वह उसके पास जाती है। टुन्नू जी, आपको ये क्या हो गया? आपकी ऐसी हालत कैसे हो गई? और हमारी बच्चियां कहाँ हैं? फिर टुन्नू चिड़ा रानो चिड़िया को पूरी सच्चाई बता देता है कि उसने अपनी बेटियों को शिकारी पक्षी से बेच दिया है। जल्दी चलिए, हम अपनी बेटियों को वापस लाते हैं, नहीं तो वो शिकारी पक्षी हमारी बेटियों को बड़े सौदागर को बेच देगा। फिर वह दोनों उड़ते उड़ते शिकारी पक्षी के अड्डे पर जाते हैं, लेकिन उन्हें वहाँ पर ना तो शिकारी पक्षी मिलता है और ना ही उनकी बेटियाँ। हे भगवान, लगता है वो शिकारी पक्षी हमारी बेटियों को बड़े सौदागर के पास ले गया है। हमें जल्दी से जाकर उसे ढूंढना होगा, नहीं तो वो हमारी बच्चियों को मारकर खा जाएगा।